A team is as good at its captain. जी हाँ, ये हमने कई बार सुना है स्पोर्ट्स में कि जितना बढ़िया कप्तान होता है उतनी बढ़िया टीम बनती है, क्योंकि कप्तान के हाथ में बहुत कुछ होता है। प्लेयर्स को चलाना, टीम का एनवायरनमेंट सही रखना और टीम के प्लेयर से सही तरह से यूटिलाइजेशन निकालना, उनके जो रिसोर्सेज है, जो उनका स्किल सेट है, उनको सही तरह से यूज करना और जो टीम वर्क होता है उसको मैनेज करके रखना, पूरा लीड करना और उसके बाद रिजल्ट जो है अपनी टीम के हित में लेकर आना। और ऐसा कई बार देखा गया क्रिकेट में एक कप्तान की अहमियत कितनी ज्यादा है और कप्तान जो है वो किसी भी क्रिकेटर का करियर बना और बिगाड़ भी सकता है, इतनी पावर भी होल्ड करता है। और अगर अच्छा कप्तान हो, अच्छी बैकिंग मिले तो कोई एक प्लेयर Superster भी बन सकता है। और ऐसे ही कई Superster दिए हमारे dada, हमारे जो कप्तान थे इंडियन क्रिकेट टीम के sourav ganguly, उन्होंने और ऐसे ऐसे प्लेयर्स को बैक किया जो आगे जाके इंडियन क्रिकेट के लिए इतिहास रच दिया और उसके साथ साथ सुपरस्टार्स बने थे। इसी बारे में आज बात करेंगे कौन से वो 5 प्लेयर थे जिनको dada ने बैक किया और आगे जाके वो इंडियन क्रिकेट इतिहास में Superster बन गए और बहुत बड़े दिग्गज बन गए। sourav ganguly ने जब कप्तानी ली थी तो उस वक्त पे काफी ज्यादा डार्क फेज चल रहा था, मैच फिक्सिंग से रिलेटेड जो एक फेज था इंडियन क्रिकेट के अंदर भी, वहां से sourav ganguly ने कप्तानी ली और उस जगह से निकाला और वर्ल्ड क्रिकेट के आगे इंडियन क्रिकेट के जो परचम था वो लहराया। पूरे दुनिया में इंडियन क्रिकेट की जो क्वालिटी थी वो और बेहतर की और सबको बता दिया गया कि इंडिया क्रिकेट किस तरह से खेलती है और ओवरऑल जो सिनेरियो था इंडियन क्रिकेट का लैंडस्केप था वो भी चेंज कर दिया sourav ganguly ने आकर। और उनमें से प्लेयर्स जो थे जिनको सबसे ज्यादा बैकिंग मिली थी उनमें से एक थे virendra sehwag। जी हाँ, virendra sehwag, मतलब आप सभी लोग उनको जानते हैं, वीरू पाजी बोलते हैं, वीरूपा बोलते हैं। और जिस तरह से वो ओपनिंग करते थे सभी को उनका अंदाज बहुत पसंद आता था। शुरुआत में कहा जाता था कि यार ये जो बैट्समैन है वो सिर्फ और सिर्फ ओडीआई क्रिकेट का बल्लेबाज है, व्हाइट बॉल क्रिकेट का बल्लेबाज है, टेस्ट क्रिकेट में नहीं टिक पाएगा। लेकिन virendra sehwag ने खुद ही बताया कि dada ने उनके अंदर एक टेस्ट क्रिकेटर भी देखा था और उसके बाद dada ने उनको बैक किया टेस्ट क्रिकेट में भी और वहां से तो रेस्ट इज हिस्ट्री। लेकिन शुरुआत में जब virendra sehwag आए थे तब virendra sehwag सिर्फ और सिर्फ मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते थे, ओपनिंग नहीं करते थे, क्योंकि ओपनिंग में sourav ganguly बल्लेबाजी करते थे। तो sourav ganguly को पोटेंशियल दिखा virendra sehwag में और वहां से उन्होंने अपना स्लॉट सैक्रिफाइस किया ओपनिंग का और सहवाग से कहा कि आप जाके ओपनिंग करें और जितना टाइम चाहिए उतना टाइम लीजिए और मैं आपको बहुत मैचेस दूंगा अपने आप को प्रूव करने के लिए, जाइए और एक्सप्रेस कीजिए और कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अगर वहां पर आप फेल भी होते हैं बतौर ओपनर, वापस मैं मिडिल ऑर्डर में रखूंगा और उसके बाद और मौके दिए जाएंगे अपने आप को एक्सप्रेस करने के, अपने आप को प्रूव करने के लिए। तो ऐसा नहीं था कि अगर आप ओपनर के तौर पे अगर आप बल्लेबाजी कर रहे हो और आप परफॉर्म नहीं कर पा रहे तो आपको टीम से बाहर कर दिया जाएगा। तो जो अश्योरेंस थी वो पूरी तरह से sourav ganguly ने सहवाग को दी थी और वहां से फ्री माइंड होकर खेलने का बस काम था virendra sehwag का। और उसके बाद तो हमारे पास जो लेजेंडरी ओपनर रहे virendra sehwag, उनके बारे में क्या ही कहना है, आप सभी ने देखा है उनके रिकॉर्ड्स जो हैं, क्या गजब के रिकॉर्ड्स रहे हैं, जो रन्स बनाए हैं और जो खौफ पैदा करते थे, चाहे वो फॉर्मेट कोई भी हो, टी ट्वेंटी हो, ओडीआई हो या फिर टेस्ट क्रिकेट हो, लहजा एक ही तरह का होता virendra sehwag का खेलने का, लेकिन रन्स जो है वो हर जगह बनाए। टेस्ट क्रिकेटर जिनको कहा जाता है कि शायद से नहीं खेल पाएंगे टेस्ट क्रिकेट में, लेकिन उन्होंने पहले, सबसे पहली ट्रिपल सेंचुरी जो थी इंडिया के लिए उन्होंने ही लगाई थी और उसके बाद द रेस्ट इज हिस्ट्री एक और लगाई ट्रिपल सेंचुरी virendra sehwag ने। तो ओवरऑल जो बैकिंग मिली थी Sourav Ganguly की तरफ से virendra sehwag को, वो बहुत ही जबरदस्त थी। और virendra sehwag ये हमेशा बोलते हैं कि इनिशियल करियर में जो उनको बैकिंग मिली थी dada की तरफ से वो काबिले तारीफ थी, और अगर वो बैकिंग ना मिलती तो मैं इतना क्रिकेट नहीं खेल पाता और इतना लंबा नहीं खेल पाता। और जो मेरे अंदर पोटेंशियल था बतौर ओपनर वो भी dada ने ही स्काउट किया था, और dada अगर मुझे ना बोलते और अपना पोजीशन ना सैक्रिफाइस करते तो शायद कुछ और नजरिया होता मेरा क्रिकेट को देखने का, खेलने का, और शायद इतने रन्स भी ना बनाता जितने मैंने ओपनिंग में बन के रह के बनाए हैं। तो ये एक कंट्रीब्यूशन रहा है करियर में virendra sehwag के dada का। और अगर हम बात करें नेक्स्ट प्लेयर की तो वो कौन से थे? नेक्स्ट प्लेयर थे हमारे यूवी पा yuvraj singh, the sixer king. और yuvraj singh का करियर भी हमेशा उन्होंने बोला है कि बहुत ज्यादा श्रेय दिया जाता है sourav ganguly को कि yuvraj singh बहुत बार वोकल भी है इस चीज को लेके कि यार जितना ज्यादा सपोर्ट मुझे dada से मिला था बतौर कप्तान, किसी भी और कप्तान से नहीं मिला, चाहे वो MS Dhoni की बात करो या virat kohli की बात करो, किसी ने भी इतना सपोर्ट नहीं किया था जितना मुझे dada ने किया था। और इनिशियल स्टेज पे उन्होंने मेरी करि-, मेरे स्किल्स को, मेरे ओवरऑल जो एबिलिटीज थी उस पर ट्रस्ट किया, उस पर विश्वास जताया और उसके बाद आगे मुझे चांस पे चांस देते गए। अगर मेरा खराब दौर भी आया तब भी, लेकिन उतनी ही बैकिंग मुझे बाकी कप्तानों से नहीं मिली। और इवन रिटायरमेंट के बाद yuvraj singh की जब रिटायरमेंट हुई उसके बाद उन्होंने काफी टीम मैनेजमेंट के ऊपर भी सवाल उठाए थे कि मुझे टीम में इतना सपोर्ट क्यों नहीं मिला जितना मिलना चाहिए था, और कब बाकी कप्तानों पर भी सवाल उठाए गए थे, लेकिन dada के ऊपर कभी सवाल नहीं उठाया, sourav ganguly के ऊपर कभी भी yuvraj singh ने सवाल नहीं उठाया कि मुझे बैकिंग नहीं मिली थी। वहां पे बहुत ज्यादा इमेंस बैकिंग मिली थी yuvraj singh को, और sourav ganguly ने वो पोटेंशियल भांप लिया था शुरुआत में कि yuvraj singh ना ही सिर्फ एक बहुत बेहतरीन बल्लेबाज है बट एक काफी अच्छे बॉलर भी है और बहुत ही जबरदस्त फील्डर भी हैं। तो वो सब ऑलराउंडर बनाने के उससे पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप बात करो, पोटेंशियल देखने की बात करें, अ, sourav ganguly ने बहुत जल्दी भांप लिया था। और end of the day result क्या था, 2007 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में man of the tournament, 2011 ODI world cup में man of the tournament yuvraj singh, 6 छक्के स्टुअर्ट ब्रॉड के खिलाफ yuvraj singh। तो मतलब अनगिनत रिकॉर्ड्स बनाए yuvraj singh, 11,000 से ज्यादा इंटरनेशनल रन्स बनाए, 148 विकेट्स लिए इंटरनेशनल क्रिकेट में yuvraj singh ने। तो ये सब ना होता अगर sourav ganguly yuvraj singh को बैक ना करते, उनकी एबिलिटीज पर ट्रस्ट ना करते। और of course world cup winner रहे हैं, दोनों वर्ल्ड कप का हिस्सा थे, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का भी और 2011 ओडीआई वर्ल्ड कप का भी, virendra sehwag भी और yuvraj singh भी। तो ऑफकोर्स श्रेय जाता है dada को, वो खुद ही देते हैं कि यार जबरदस्त, अ, बैकिंग मिली थी और वहां से मेरा करियर जो था वो लिफ्ट अप हुआ और आगे मैं खेलता रहा। और अब अगर हम बात करें तीसरे प्लेयर की तो वो कौन थे? वो थे हरभजन सिंह। शुरुआत इंटरनेशनल क्रिकेट में इतनी अच्छी नहीं हुई थी, लेकिन उसके बाद जब वो टीम से बाहर हुए, एनसीए कैंप में गए, लेकिन एनसीए कैंप में भी वहां पे इनडिसिप्लिनरी एक्शन की वजह से उनको बाहर निकाल दिया गया और मैनेजमेंट की तरफ से एकदम ऐसा समझो कि कांटा लग गया था कि भाई अब वहां से वापस नहीं आ पाएंगे और टीम में वापसी तो मतलब मुश्किल ही था।
लेकिन वहां पर जब हरभजन सिंह प्लान बना रहे थे कि मैं शायद से क्रिकेट छोड़कर अब कनाडा शिफ्ट हो जाऊंगा और मुझे नहीं खेलना और क्रिकेट, लेकिन dada जो थे वो कुछ और प्लान बना रहे थे। dada कह रहे थे कि भाई ये जो प्लेयर है वो मुझे चाहिए ऑस्ट्रेलिया सीरीज के लिए और मुझे इसके अलावा कोई और स्पिनर मुझे नहीं दिखता है जो इसको रिप्लेस कर सकता है, मुझे हरभजन सिंह ही चाहिए। dada ने सबके साथ लड़ाई करी, चाहे मैनेजमेंट की बात करो या सपोर्ट स्टाफ की बात करो, जिसके साथ भी जो सिलेक्शन का पार्ट थे क्राइटेरिया के लिए कि मुझे हरभजन सिंह चाहिए, और लड़कर हरभजन सिंह को वो लेकर आए अपनी टीम में, क्योंकि उनको भरोसा था कि ये प्लेयर मुझे मैचेस जितवा कर देगा, इस प्लेयर में पोटेंशियल है और बहुत ज्यादा पोटेंशियल है कि मुझे इसको आगे और बढ़ाना पड़ेगा, इसको प्लेयर बनाना पड़ेगा। और जितना भरोसा sourav ganguly को हरभजन सिंह पे था, उतना ही भरोसा हरभजन सिंह ने दिखाया भी और उनको प्रूव भी किया कि बिल्कुल आपका भरोसा जो था एकदम सही था dada. और जो वो ऑस्ट्रेलिया की फेमस सीरीज हुई थी वहां पर 3 मैचों में 32 विकेट्स निकाली थी हरभजन सिंह ने, और उसके साथ साथ पहले टेस्ट प्लेयर बने थे बॉलर अब india की तरफ से जिसने टेस्ट मैच में हैट्रिक ली थी अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया, ये काम किया था, लेकिन पहले Indian Players बने थे जिन्होंने टेस्ट में हैट्रिक ली थी। तो अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल की थी हरभजन सिंह ने उस सीरीज से, और उसके बाद वो जो करियर था वो कभी रुका नहीं है और वो बहुत ही जबरदस्त ऊपर तक गया है। 2007 world cup winner, 2011 ODI world cup winner Harbhajan Singh, one of the highest wicket takers for India, 700 से ज्यादा इंटरनेशनल विकेट्स हरभजन सिंह के नाम पर है। और बल्लेबाजी पॉइंट ऑफ व्यू से भी कभी-कभी अच्छी बल्लेबाजी भी की है हरभजन सिंह ने, विस्फोटक बल्लेबाजी भी की है हरभजन सिंह ने। तो बहुत ही लेजेंडरी ऑफ स्पिनर दिए sourav ganguly ने अपने बतौर कप्तान उस दौर में जब यंगस्टर्स को सबसे ज्यादा बैकिंग चाहिए होती है वहां पर, और हरभजन सिंह ने उनको प्रूव सही किया कि आपने जो भरोसा जताया मैं उस पर खरा उतरा और मैंने प्रूव करके दिखाया कि मेरे अंदर पोटेंशियल है, टैलेंट है। तो ऐसे थे dada हमारे sourav ganguly. और अब चलते हैं चौथे प्लेयर की तरफ की जिसको सबसे ज्यादा बैकिंग मिली थी, जहीर खान। जहीर खान भी हमेशा से वोकल रहे हैं इस बारे में कि जिस तरह से dada ने उनको बैक किया है, बहुत ज्यादा जबरदस्त तरीके से बैक किया, और अगर वो बैक ना करते तो कहीं ना कहीं उनका जो करियर था वो इतना लंबा ना जाता। और जहीर खान जब शुरुआत में क्रिकेट खेलने आए थे तो 2003 वर्ल्ड कप के बाद सबके अटकलें थी कि शायद से आगे नहीं खेल पाएंगे, प्रदर्शन जो हुआ था इंडियन टीम का फाइनल में हम हार गए थे, लेकिन उसके बाद उम्मीदें थी कि शायद से जहीर खान को इतना नहीं देखा जाएगा, पोटेंशियल जो था वो उतनी तरह से परफॉर्म नहीं कर पा रहे थे, कुछ भी था जो भी अटकलें लगती थी, लेकिन dada ने कहा कि नहीं, इस प्लेयर में दम है, मुझे ये चाहिए और मैं इसके साथ ही आगे बढ़ूंगा। और जहीर खान ये बहुत बार बोल भी चुके हैं कि जिस तरह की बैकिंग इनिशियल स्टेज में एक, अ, बल्लेबाज को, एक गेंदबाज को, एक ओवरऑल क्रिकेटर को चाहिए होते हैं, नई क्रिकेटर को, वैसी बैकिंग सिर्फ sourav ganguly ही दे सकते थे उस वक्त पे, और sourav ganguly ने वो करके दिखाया। sourav ganguly ने जहीर खान को इतना बैक किया, उनकी एबिलिटीज पे विश्वास किया कि ये आगे जाके बहुत बड़े प्लेयर बनेंगे, और वो एक्चुअली बने भी जहीर खान। ऑफ कोर्स हम कैसे बोल सकते हैं 2011 ODI world cup highest wicket taker India की तरफ से ही नहीं, पूरे टूर्नामेंट के हाईएस्ट विकेट टेकर्स में रहे थे जहीर खान। जब भी क्रंच सिचुएशन होती थी जहीर खान आते थे अपने एक्सपीरियंस और अपनी कला के साथ विकेट्स दिलवा कर लेके जाते थे अपनी टीम को, और बहुत ही जबरदस्त प्रदर्शन रहा था। और वर्ल्ड कप विनर एक और dada ने दिए, एक और Superster जो dada की बैकिंग के जरिए आगे बढ़ते रहे थे और देश का मतलब नाम रोशन किया इतना ज्यादा कि क्या ही बताएं। आप सभी लोगों को मालूम है जहीर खान ने जिस तरह का प्रदर्शन किया, इंडियन क्रिकेट को कितना कंट्रीब्यूट किया है। और वो कंट्रीब्यूशन आया था dada की बैकिंग से ही, और sourav ganguly ने बहुत बड़ा एक रोल प्ले किया था हाँ, उनकी लाइफ में भी, उनके करियर में भी। और ये ज़हीर खान खुद भी बोलते हैं इस बारे में, एक्सेप्ट करते हैं इस चीज़ को। और अब बात करते हैं पांचवें प्लेयर की। अब पांचवें प्लेयर तक अब आ गए हैं और आप सोच रहे हो कि यार एक जो बहुत बड़ा शख्स है उसका नाम अब तक हमने लिया नहीं है और हमने डिस्कस ही नहीं किया है, और अब उसी के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ, MS Dhoni के बारे में बात करने वाले हैं, हमारे माही भाई के बारे में बात करने वाले हैं, द MSD legend के बारे में बात करने वाले हैं। और उस लेजेंड को भी इस लेजेंड ने बैक किया था। जिस तरह से शुरुआत हुई थी इंटरनेशनल क्रिकेट में कुछ बहुत ही अच्छी नहीं रही थी और सबको पता है कि बहुत ज़्यादा स्कोर्स नहीं बनाए थे और सबको लग रहा था कि शायद से ये प्लेयर ज़्यादा टाइम तक टिकेगा नहीं। जिस तरह की उनकी एबिलिटीज़ थी, जिस तरह की उनकी टेक्निक थी, सबको लग रहा था बहुत अनऑर्थोडॉक्स है और जो खेलने का तरीका है बहुत अलग है और थोड़ा कैजुअल है, वो कैजुअल है हाँ। तो आपको लग रहा होगा कि यार हम भी यही बात कर रहे हैं, लेकिन नहीं, एक्चुअली sourav ganguly ने वो देखा कि भाई ये प्लेयर अलग है, इसको प्लेयर बनाना कैसे है वो सोचने वाली बात है। और वो जो रॉ एबिलिटी थी उसको आगे और कैसे निखारा जाए, sourav ganguly इस चीज में लग गए सोचने के लिए। और sourav ganguly ने इस बारे में बताया भी है कि मैं जब एक बार न्यूज देख रहा था टीवी पे और उस टाइम में मैं सोच रहा था कि MS Dhoni को बड़ा प्लेयर बनाया कैसे जाए क्योंकि इस प्लेयर में पोटेंशियल बहुत है। तो तब क्या किया sourav ganguly ने, जैसे उन्होंने virendra sehwag के लिए किया था, उन्होंने अपना नंबर 3 का स्पॉट जो है वो दे दिया MS Dhoni को। टॉस के बाद जाते जाते MS Dhoni को बोला कि जाओ पैड अप करो और नंबर 3 पर खेलना। तो MS Dhoni ने पूछा आप कहाँ खेलोगे, उन्होंने कहा कि मैं बाद में आऊंगा, पहले तुम 3 नंबर पे खेलो। और वो दिन था, उसके बाद जिस तरह से MS Dhoni ने शतक लगाया और उसके बाद से तो MS Dhoni तो मतलब रुके ही नहीं है, वो कारवां आगे चलता गया, चलता गया और चलता गया। 2007 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप बतौर कप्तान जितवाया, फिर 2011 ओडीआई वर्ल्ड कप बतौर कप्तान, वो MS Dhoni का विनिंग सिक्स किसको याद नहीं होगा। फिर 2013 में जो चैंपियंस ट्रॉफी जीती हमने वो किसको याद नहीं होगी। आईसीसी की तीनों मेजर ट्रॉफीज हमारे कैबिनेट में आई MS Dhoni के बदौलत, MS Dhoni की कप्तानी में आई। और जो उन्होंने वर्ल्ड क्रिकेट को दिया है और जो दशा उन्होंने बदली है इंडियन क्रिकेट की, ऑफ कोर्स बहुत बड़ा इंपैक्ट छोड़ा है, बहुत बड़ा ब्रांड बन गए थे MS Dhoni. लेकिन शुरुआत में अगेन dada ने उनको बहुत बैकिंग दी थी और वो भी ये बात बोलते हैं, और dada खुद ही बोलते हैं कि मैं चाहता था कि MS Dhoni और ज-, जितना मैच हो सके उतना खेले, चाहे प्लेइंग 11 में रहते हुए भी रन नहीं बनाएंगे, मैं उनको रखता था, मैं बैक करता था, बिकॉज मुझे पता है कि इस प्लेयर के अंदर पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है और जब ये फटेगा तो बहुत ज़बरदस्त फटेगा। और क्या फटेगा भाई साहब, मतलब पूरी दुनिया में MS Dhoni का नाम और पूरे वर्ल्ड क्रिकेट में MS Dhoni का नाम जिस तरह से छाया था वो हम सभी ने देखा है। जो बड़े-बड़े छक्के लगाना हो, आईपीएल में सीएसके के पास इतने टाइटल्स हों और चैंपियंस लीग के टाइटल्स हो, हर जगह MS Dhoni ने अपनी छाप छोड़ी है, हर जगह रिकॉर्ड्स पे रिकॉर्ड्स बनाया है बतौर कप्तान, बतौर प्लेयर। तो MS Dhoni का जो रिकॉर्ड रहा है अब तक का, जो करियर रहा है, उसकी बहुत ज़्यादा श्रेय हम दे सकते हैं sourav ganguly को भी, जिस तरह से उन्होंने, उन्होंने उनको बैक किया, वो अश्योरेंस दी कि आप अपना नेचुरल गेम खेलें और उसके बाद आगे हम देख लेंगे, जब परफॉर्म नहीं करोगे तो मैं पीछे खड़ा हूं और कोई टेंशन नहीं है। और शुरुआत में सिलेक्शन की भी अगर बात करें तो अगर आपने MS Dhoni मूवी देखी हो तब भी आपने भी देखा होगा वहां रेफरेंस कि जब सिलेक्शन कमेटी बैठी हुई थी वहां पर भी पूछा गया था कि किसको, अ, पिक करना चाहिए, दिनेश कार्तिक या फिर MS Dhoni, एंड, अ, तब sourav ganguly की आवाज आती है कि धोनी को ट्राई करते हैं।
वहां से लेके अब तक का सफर, ऑफ कोर्स अगर Sourav Ganguly ने वहां पे नहीं बोला था कि MS Dhoni को ट्राई करते हैं तो शायद से हमें वो तीनों वर्ल्ड कप ना मिलते या आईसीसी ट्रॉफीज ना मिलती और MS Dhoni ना मिलते, तो कितना नुकसान होता हमारा, है ना। हमारा चाइल्डहुड जो था, हमारा बचपन जो था वो वैसा ना रहता। लेकिन thanks to dada कि उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया और उन्होंने बैक किया MS Dhoni को और उसके बाद द रेस्ट इज हिस्ट्री। और ये थे हमारी तरफ से टॉप 5 प्लेयर्स जो Sourav Ganguly ने बैक किए थे और आगे जाके सुपरस्टार्स बने। और एक चीज कॉमन है इन पांचों के पांचों प्लेयर में, वर्ल्ड कप विनर्स रहे हैं और सुपरस्टार्स बने आगे जाके इंडियन क्रिकेट टीम के। आपको क्या लगता है और कौन-कौन से प्लेयर्स थे जो Sourav Ganguly ने बैक किए और वो आगे जाके बहुत बड़े सितारे बने थे? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर देना और ऐसी वीडियोस देखने के लिए क्रिकेट ज्ञान को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you so much.